डियर फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल इजी QUALITY LEARNING में एक नए वीडियो डिस्कशन के साथ में, जिसका नाम है ANALYTICAL BALANCE CALIBRATIONS। तो आइए जानते हैं कि इस पर्टिकुलर वीडियो डिस्कशंस में क्या-क्या है। तो सबसे पहले कंटेंट्स में हम बात करेंगे सब पहले कि significance of analytical balance, then available guidance, ideal condition for analytical balance, minimum capacity determination, test to be done in calibration और कॉशंस ड्यूरिंग वेइंग। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सिग्निफिकेंस ऑफ ANALYTICAL BALANCE की। तो जैसा कि आप जानते हैं कि कोई भी एनालिसिस जब हम करते हैं तो उसमें हमें सैंपल का वेट या स्टैंडर्ड का या टेस्ट का वेट लेना ही होता है, और उसी के बेसिस पे जो भी इंस्ट्रूमेंट की रीडिंग आती है उसके बेसिस पे हमारी सारी कैलकुलेशंस बेस्ड होती है। तो entire analytical work is dependent on analytical balance. तो अगर मेरे ANALYTICAL BALANCE में अगर कोई एरर आ गया या अगर वेट, अ, करेक्ट वे नहीं हुआ तो जो मेरी एनालाइज, एनालिसिस है और उसके रिजल्ट्स है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएंगे और उसकी कोई गारंटी नहीं है कि वो रिजल्ट करेक्ट है, प्लस साइड में है या माइनस साइड में है या एक्यूरेट है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हमारा ANALYTICAL BALANCE जो है वो एकदम करेक्ट हो और हमें करेक्ट वे दे रहा हो। दूसरा क्या है, ANALYTICAL BALANCE की जो एक्यूरेट वेइंग है ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसमें एक्यूरेट वेइंग होनी चाहिए। अगर एक्यूरेट वेइंग नहीं है तो हमारे रिजल्ट्स में डिफरेंस आ सकता है। और कैलिब्रेशन अगर हम बैलेंस का करते हैं तो ही हमें ये एश्योरेंस मिलता है कि जो भी हमने वेइंग की हुई है वो करेक्ट है या वो एक्यूरेट है। और हमने वेइंग करने के लिए जो है वो सूटेबल बैलेंस का यूज़ करना बहुत ज़रूरी है, ताकि यानी उसमें ऐसा नहीं होना चाहिए कि पता चला कि हम 10 ग्राम का वज़न कर रहे हैं और 100 केजी का बैलेंस यूज़ कर रहे हैं, या 10 ग्राम का वज़न कर रहे हैं और 1 किलो का बैलेंस यूज़ कर रहे हैं। तो अगर इस तरह की कोई अगर एक्टिविटी होती है तो उसमें, अ, जो उसकी सेंसिटिविटी की वजह से आपके वेट कॉम्प्रोमाइज़ हो सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे गाइडेंस डॉक्यूमेंट्स की। अगर हम इसमें गाइडेंस की बात करेंगे कि गाइडेंस क्या-क्या अवेलेबल है, तो USP में चैप्टर नंबर 1251 है वेइंग ऑन ANALYTICAL BALANCE, और USP में ही चैप्टर नंबर 41 है जिसमें बैलेंसेस करके ये चैप्टर है। तो ये दोनों चैप्टर्स जो है USP के, जिसमें करेक्ट वेइंग और एनालिटिकल, अ, कैलिब्रेशंस में क्या-क्या करना है और बैलेंस की, अ, बाकी की चीज़ों के बारे में डिस्कशन किया हुआ है। BP में अगर हम बात करेंगे तो अपेंडिक्स 5S है बैलेंसेस फॉर एनालिटिकल पर्पसेस। इसमें डिटेल में दिया हुआ है कि क्या क्या टेस्ट होने चाहिए, किस तरह का एरिया होना चाहिए, सारा कुछ इसमें दिया हुआ है। और इंडियन फार्माकोपिया में अगर हम बात करेंगे तो जनरल चैप्टर्स में 2.1.7 वेट्स एंड बैलेंस करके दिया हुआ है, जिसमें बैलेंसेस के कैलिब्रेशन के बारे में, बैलेंसेस के बारे में बताया हुआ है। तो आइए जानते हैं कि सबसे पहले ideal condition for balance installation, कि जिस जगह पे हमने बैलेंस को इंस्टॉल करना है वो जगह कैसी होनी चाहिए, वहाँ पे क्या क्या उसकी रिक्वायरमेंट है। तो सबसे पहला है room shall be dust free. तो हमारा रूम जो है साफ़ सुथरा होना चाहिए, उसमें डस्ट नहीं होनी चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा डस्ट होगी तो वो आपके वेइंग में इंटरफियर करेगी, ऐसा मानते हैं। Balance shall be installed on level surface. Balance जो है वो प्लेन सरफेस पे इंस्टॉल होना चाहिए, जिसमें जिसका सरफेस जो है इवन हो और इसमें कोई भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि पता चला बैलेंस एक तरह से तिरछा हो रहा है या एक तरफ से टेढ़ा हो रहा है, तो उसमें हमें करेक्ट वेइंग नहीं मिलेगी। और शॉक प्रूफ प्लेटफॉर्म और सपोर्ट शैल बी यूज्ड। तो इसमें जनरली लोग रिकमेंड करते हैं कि लेवल्ड सरफेस और उसके लिए हमने इसके स्पेशलाइज्ड टेबल्स आते हैं जो शॉक प्रूफ होते हैं और प्लेन होते हैं, जिसमें हम लेवल एडजस्ट कर सकते हैं, उस तरह के प्लेटफॉर्म्स हमने यूज़ करना चाहिए। Then away from air current and direct sunlight. तो जो डायरेक्ट सनलाइट है या एयर करंट है, जहाँ जैसे कि किसी डक्ट का आउटलेट है, वो डायरेक्टली बैलेंस के ऊपर नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि अगर एयर करंट अगर उसमें आएगा और बैलेंस एनालिटिकल बैलेंसेस जो है क्योंकि बहुत कम कैपेसिटी के होते हैं और इसमें वेरिएशंस दिखेगा और करेक्ट वेइंग नहीं हो पाएगी। देन टेम्परेचर और आरएच की बात करेंगे तो टेम्परेचर जो है आइडियली 25 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास होना चाहिए, वेइंग के टाइम पे मेंटेन करना चाहिए हमने बैलेंस रूम का। और RH generally 40 to 60 percent recommend करते हैं कि 40 टू 60 परसेंट अगर हो तो ज़्यादा अच्छा है। Then away from magnetic fields, तो कोई भी मैग्नेटिक फील्ड उसके आसपास नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर मैग्नेटिक फील्ड हो तो उसके बैलेंस की एक्यूरेसी पे इम्पैक्ट आता है। Then test to be done in calibration की जब हम बैलेंस का कैलिब्रेशन करते हैं फुल स्केल कैलिब्रेशन, तो उसमें हमें क्या क्या टेस्ट करने चाहिए। नंबर वन है सेंसिटिविटी, नंबर टू है एक्यूरेसी, लीनियरिटी, eccentricity और रिपीटेबिलिटी। तो आइए एक एक करके बात करेंगे इनकी। इससे पहले हम ये जानेंगे कि minimum weighing capacity हम कैसे डिटरमाइन करते हैं, कि किस बैलेंस पे हम किससे कम नहीं वज़न कर सकते हैं। तो इसके लिए USP में अगर आप पढ़ेंगे चैप्टर जो मैंने स्पेसिफाई किया है, अगर उसको पढ़ेंगे तो उसमें ये स्पेसिफाई किया हुआ है कि किस तरह से हम minimum weighing capacity निकालते हैं। तो इसका फॉर्मूला है, मिनिमम वेट जो हम ले सकते हैं वो 2000 इंटू एस, इससे ज़्यादा होना चाहिए। अब एस क्या है? एस है स्टैंडर्ड डेविएशन 10 रीडिंग्स का इन एम जी का। और इसमें एक कंडीशन और है कि if the value of S is less than 0.41 D then equation क्या हो जाएगा, 2000 इंटू पॉइंट फोर वन डी। अब डी क्या है? डी आपका है बैलेंस का लिस्ट काउंट। तो इसकी हम कैपेसिटी कैसे निकालते हैं, आइए हम अलग-अलग एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं कि इसकी कैपेसिटी हम कैसे निकालते हैं। तो let us suppose कर लीजिए कि हमारे पास में एक बैलेंस है जिसका लीस्ट काउंट है पॉइंट ट्रिपल ज़ीरो वन। अगर हम इसमें एम जी में अगर देखेंगे तो पॉइंट वन एम जी का ये बैलेंस है। अब सपोज कर लीजिए कि मैंने 10 रीडिंग्स ली और 10 रीडिंग्स फाइव परसेंट कैपेसिटी का जो वेट था उसके लिए, और उसकी 10 रीडिंग का जो मेरे को स्टैंडर्ड डेविएशन आया वो point triple zero one five आया। अब इसकी point four one into D की वैल्यू अगर हम निकालते हैं तो वो क्या आएगी, point four one into triple zero one gram में। तो इसका कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा point four zero then four one. तो standard deviation of 10 readings in M G is, तो जैसा कि हमको इसमें दिख रहा है कि एस की वैल्यू जो है point triple zero one four है और आपका पॉइंट फोर वन डी की वैल्यू जो है पॉइंट चार जीरो फोर वन है। तो चार वन चार जीरो फोर वन जो है इससे कम है, तो इसका जो इक्वेशन बनेगा वो two thousand into point four one D बनेगा। जब हम two thousand into point four one D की कैलकुलेशन करेंगे तो two thousand into point four one into point triple zero one जो इसका लिस्ट काउंट है, इसको जब हम कैलकुलेट करेंगे तो point zero eight two grams आएगा, यानी एटी टू एम जी। तो अगर मेरा लीस्ट काउंट point triple zero one है ग्राम है, तो मैं आइडियली एटी टू एम जी से नीचे वज़न नहीं कर सकता हूँ अगर मेरा स्टैंडर्ड डेविएशन point triple zero one five आता है तो। इसी तरह से अब दूसरी कैपेसिटी के बैलेंस पे एक बार समझ लेते हैं कि किस तरह से हम इसको कैलकुलेट करेंगे।
तो एक दूसरा एग्जांपल ये लेते हैं हम कि point double zero one gram और वन एम जी का बैलेंस है। तो इसमें एस की वैल्यू हमने मान ली कि एस की वैल्यू है पॉइंट ट्रिपल ज़ीरो सिक्स। तो point four one into D की वैल्यू अगर निकालेंगे तो point four one into point double zero one, तो ये आ जाएगा point triple zero four one. और एस की वैल्यू क्या थी, पॉइंट ट्रिपल ज़ीरो सिक्स, तो पॉइंट ट्रिपल ज़ीरो सिक्स जो है वो आपका point double zero four one से छोटा है। तो इसका इक्वेशन क्या हो जाएगा, two thousand into point triple zero six. तो जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे two thousand into point triple zero six, तो ये आपका कैलकुलेट होके वन पॉइंट टू ग्राम्स आएगा। तो जब आपका लिस्ट काउंट वन एम जी का है तो आप सबसे कम जो वज़न कर सकते हैं इसमें वो वन पॉइंट टू ग्राम्स कर सकते हैं। Then analytical calibration, balance के कैलिब्रेशन के, analytical balance के कैलिब्रेशन के बारे में क्या क्या टेस्ट हमने जो जो देखे थे इससे पहले, उन टेस्ट की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले एक्यूरेसी है। तो एक्यूरेसी के लिए हम जो वेट्स यूज़ करने होते हैं वो five percent to hundred percent of the capacity. अगर किसी बैलेंस की कैपेसिटी अगर सौ ग्राम की दी हुई है तो हमें उसके लिए पाँच ग्राम से लेकर सौ ग्राम के वेट्स यूज़ करने चाहिए एक्यूरेसी को चेक करने के लिए, ऐसा आइडियली रिकमेंडेड है। और place the weights one by one five to hundred percent on the pan and record the displayed weight. तो हमने एक एक करके वज़न जो है लोएस्ट से लेके हाईएस्ट तक के five percent, then ten percent, twenty percent, twenty five percent, fifty percent, hundred percent, इस तरह से वेट्स रखने हैं। और जो भी वेट डिस्प्ले हो रहा है उसके अगेंस्ट में वो हमने रिकॉर्ड कर लेना है। रिकॉर्ड करने के बाद में जो एक्चुअल वेट है और जो डिस्प्लेड वेट है उसके बीच का जो डिफरेंस है वो पॉइंट वन परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो अगर मेरा हंड्रेड एम जी अगर मैं रख रहा हूँ इसके ऊपर तो हंड्रेड एम जी का हंड्रेड पॉइंट वन आ सकता है या नाइन्टी नाइन पॉइंट नाइन आ सकता है, इससे ज़्यादा डेविएशन नहीं हो सकता है। इसी तरह से पॉइंट वन परसेंट आप एक ग्राम का अगर देखेंगे तो उसका वन एम जी का thousand point one, thousand, one thousand one M G और nine ninety nine M G अगर होगा तो हमारा विद इन लिमिट है। तो ये इस तरह से हम अलग-अलग वेट्स के लिए पॉइंट वन परसेंट की लिमिट कैलकुलेट करके और उसके बीच में इसके रीडिंग्स आनी चाहिए।
Then second test की बात करेंगे रिपीटेबिलिटी। रिपीटेबिलिटी के लिए हमें जनरली पाँच परसेंट से ऊपर बैलेंस कैपेसिटी के पाँच परसेंट से ऊपर की वेट हम सेलेक्ट नहीं करते हैं। Hundred M G generally ideal weight होता है रिपीटेबिलिटी को करने के लिए, तो हम हंड्रेड एम जी को टेन टाइम्स वे करते हैं और जो भी आपका रीडिंग आती है उस रीडिंग को हम नोट कर लेते हैं और उसके बाद में हम उसका स्टैंडर्ड डेविएशन डिटरमाइन करते हैं। जो हम रिपीटेबिलिटी की वैल्यू निकालते हैं उसका इक्वेशन है two into S divided by M minimum into hundred. तो एम मिनिमम जो है आपका वो minimum capacity of the balance, जितना मिनिमम वेइंग कैपेसिटी जो हमने पीछे देखा था वो हमने जैसे पीछे मिनिमम वेइंग कैपेसिटी जो निकाली है अलग अलग बैलेंसेस की, उसी तरह से बैलेंस की मिनिमम वेइंग कैपेसिटी निकालनी होती है और वो वेट यहाँ पे यूज़ होता है। तो टू इंटू स्टैंडर्ड डेविएशन, जो भी स्टैंडर्ड डेविएशन हमारा आता है divided by minimum weight into hundred, ये इसकी वैल्यू जो है आपकी not more than point one, यानी पॉइंट वन से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। Then sensitivity, sensitivity के लिए भी हम फाइव टू हंड्रेड परसेंट जो बैलेंस कैपेसिटी के वेट्स है वो सिलेक्ट करते हैं। Generally five percent weight need to be selected after rounding off, और इसमें जनरली हम पाँच परसेंट का वेट सिलेक्ट करते हैं जिसमें सेंसिटिविटी इवेल्युएट करते हैं, और अगर फाइव परसेंट का वेट जो है अगर वो फ्रैक्शनल आ रहा है तो हमने उसको राउंड ऑफ करना होता है जो नियरेस्ट वेट अवेलेबल है उसके लिए उसके पास में। और द उसके बाद में हम वेट को पैन पे रखते हैं और सेंसिटिविटी निकालने के लिए जो इक्वेशन हम यूज़ करते हैं I minus M divided by M into hundred. तो आई क्या है? Displayed weight and balance on balance. अगर फाइव ग्राम का वेट अगर मैं ले रहा हूँ तो फाइव ग्राम में जो भी वेट डिस्प्ले हो रहा फाइव पॉइंट वन या five point zero zero two जो भी वेट डिस्प्ले हो रहा वो यहाँ पे पुट ऑन होगा। और एम जो है उसका एक्चुअल मास, यानी फाइव ग्राम अगर उसका करेक्ट वेट है तो फाइव ग्राम यहाँ पे होगा divided by five into hundred. तो इसकी जो भी वैल्यू आएगी वो not more than point zero five percent आनी चाहिए। तो ये आपके सेंसिटिविटी की रिक्वायरमेंट है।
Then linearity, linearity के लिए हमें तीन से छः वेट्स यूज़ करने होते हैं जो five to hundred percent of the capacity होने चाहिए। अगर हंड्रेड ग्राम का अगर बैलेंस है तो हमने क्या, हम क्या क्या यूज़ कर सकते हैं वो आपको यहाँ पे दिखाया है। Five gram, ten gram, twenty gram, fifty gram और हंड्रेड ग्राम्स। तो अगर हम ये यूज़ करते हैं तो हमारे पांच वेट्स हो जाते हैं और हम जनरली जो बोल रहे हैं कि थ्री टू सिक्स वेट्स होने चाहिए उसको हम कंप्लाई करते हैं। हर वेट का हमने वज़न लेना होता है और वज़न रिकॉर्ड करना होता है। Plot the graph between actual weight on x axis and displayed weight on y axis. तो एक्स एक्सिस पे जो हमारा एक्चुअल मास वैल्यू होती है, अगर फाइव ग्राम है तो फाइव ग्राम हमने वहाँ पे लेना है और उसकी एक्चुअल डिस्प्लेड वैल्यू जितनी है वो वाई एक्सिस पे प्लॉट करनी है और उसमें जो भी पॉइंट्स हमारे निकलते हैं उसमें फिर हमने लाइन ड्रॉ करनी है और उसका कोरिलेशन कोफिशिएंट हमने निकालना है। कोरिलेशन कोफिशिएंट जो है आपका वो पॉइंट नाइन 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 से कम नहीं होना चाहिए। तो ये इसका एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया है लीनियरिटी का कि इसमें तीन पाँच वेट जनरली लेते हैं और इसमें जो एक्चुअल वेट और डिस्प्लेड वेट है इसके बीच में ग्राफ प्लॉट करते हैं और जो इसका कोरिलेशन कोफिशिएंट होता है इस ग्राफ का, इस वो आपका पॉइंट नाइन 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 से कम नहीं होना चाहिए। Then eccentricity, ये हम यूज़ करते हैं कि डिफरेंस हमें चेक करने के लिए कि अगर हम पैन के किसी भी कोने पे अगर वज़न करते हैं तो उसमें कोई डिफरेंस तो नहीं आ रहा है। इस चीज़ को चेक करने के लिए हम eccentricity टेस्ट करते हैं। तो इसमें बीच में हम वेट रखते हैं, वो वज़न करते हैं और सारे कॉर्नर्स पे, चारों कॉर्नर्स पे हम वेट चेक करते हैं। तो इसमें eccentricity चेक करने के लिए usually thirty percent of the load और हायर लोड्स सेलेक्ट करते हैं। तो जैसे अगर सौ ग्राम का बैलेंस है तो हम थर्टी ग्राम तो सेलेक्ट नहीं करेंगे क्योंकि थर्टी ग्राम जो है वो उसमें दो वेट्स हमें लगाने पड़ेंगे। तो जनरली हम फिफ्टी ग्राम्स ले सकते हैं वेट, जिससे हम eccentricity कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमने सेंटर में वेट लेना है। सेंटर का वेट हम डब्लू वन मान के चलते हैं और उसके बाद में जो अलग अलग कॉर्नर्स पे वेट लेना है, W two, W three, W four, W five, तो ये चारों कॉर्नर्स के वेट है। तो eccentricity अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो maximum difference between centre weight and corner weight divided by centre weight into hundred. तो इसका एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया क्या है, जो वैल्यू हमारे इस इक्वेशन से निकलेगी वो not more than point zero five percent होना चाहिए। यहाँ not less than लिखा है वो गलत है, आपका not more than point zero five percent इसकी एक्चुअल वैल्यू है।
देन जो हमने वेइंग जब हम करते हैं तो हमने क्या क्या कॉशंस रखने हैं इसके बारे में बताया गया है। तो अगर कोई भी बैलेंस पे स्पिलेज अगर होता है तो उसको हमने इमीडिएटली क्लीन करना चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा टाइम तक अगर हम बैलेंस पे कोई पाउडर या किसी सॉल्वेंट को अगर पड़ा रहने देते हैं तो हमारा बैलेंस कोरोइड होने का कोरोड होने का डर लगा रहता है, तो उसको इमीडिएटली क्लीन करना चाहिए। बैलेंस हमारा जब भी हम वेइंग कर रहे हैं तो विद इन कैलिब्रेशन रेंज होना चाहिए। और जो वेट हम यूज़ कर रहे हैं कैलिब्रेशन BALANCE CALIBRATION के लिए, वो भी आपके कैलिब्रेटेड होने चाहिए और अप्रोप्रिएट ग्रेड के होने चाहिए। और हमें ये चेक करना है कि जो हमारा बैलेंस का बबल है, जिससे कि हम पता करते हैं कि बैलेंस का लेवल करेक्ट है और प्लेन सरफेस पे रखा हुआ है, वो सेंटर में होना चाहिए। और हमने वेइंग जो भी करनी है वो नॉन एब्जॉर्बिंग रिसेप्टिकल रिसेप्टिकल रिसेप्ट हमने जो भी वेइंग करनी है वो नॉन एब्जॉर्बिंग कंटेनर्स पे या पेपर या एल्युमिनियम फॉइल पे करनी है। तो ये हमारी जनरल प्रिकॉशंस हैं। दोस्तों, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये पसंद आया है तो आप लाइक बटन दबाइए और और लोगों से भी शेयर करें ताकि लो, और लोगों को इसका फ़ायदा हो सके। अगर आपने अभी तक के मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशंस मिल सके नए वीडियोस के। Thanks for watching.